नमस्कार, मैं हूँ अनुराग, आप देख रहे हैं बेबाक बात। बेबाक बात में आज बात करेंगे madhyapradesh की शिवराज सिंह सरकार के सबसे भरोसेमंद और काबिल अफसर माने जाने वाले मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस की। national ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इकबाल सिंह बैंस की लू उतार दी। भोपाल के कलियासोत नदी अतिक्रमण मामले पर एनजीटी ने मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस को तलब किया था। ट्रिब्यूनल के सामने इकबाल सिंह सरकार का पक्ष ठीक से नहीं रख पाए। पूरे मसले पर इकबाल सिंह के पास कोई संतोषजनक जवाब नहीं था। ऐसे में एनजीटी को राज्य शासन पर पांच लाख रुपए की पेनल्टी लगानी पड़ी। madhyapradesh के सबसे बड़े अफसर हैं इकबाल सिंह बैंस और इकबाल सिंह बैंस के कारण सरकार को नीचा देखना पड़ा। यह अपने आप में बेहद गंभीर मामला है। इकबाल सिंह बैंस वही अफसर हैं जिनके लिए तमाम योग्य अफसरों को दरकिनार कर इन्हें पुनः मुख्य सचिव बनाया गया। हालाँकि इनकी पुनर्नियुक्ति के बाद से madhyapradesh के अफसर भी दो खेमों में बढ़ गए। इकबाल सिंह की नियुक्ति से वैसे अधिकांश अफसर सहमत नहीं थे। इकबाल सिंह को रिटायरमेंट के बाद दोबारा मुख्य सचिव बनाए जाने से कई मंत्री भी नाखुश हैं। इकबाल सिंह के कार्यकाल को देखें तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के करीबी होने के अलावा उनके खाते में कोई खास ऐसी उपलब्धि नहीं है जिसके कारण लंबे समय तक उन्हें याद किया जाए। अब बात करते हैं ताजा मामले की। भोपाल के केरवा और कलियासोत डैम के बफर जोन में पहले हुए और अब भी लगातार हो रहे निर्माणों से national ग्रीन ट्रिब्यूनल नाराज है। इस मामले की जाँच करने पर पता चलता है कि कलियासोत नदी के किनारों पर करप्ट सिस्टम ने जबरदस्त खेल खेला और नदी किनारे बिल्डिंगों की श्रृंखला खड़ी कर दी। केरवा और कलियासोत डैम के बफर जोन में लगातार अवैध निर्माण और अतिक्रमण अब भी हो रहा है। इस पर सरकार की अनदेखी व लापरवाही शुरू से साफ नजर आती है। इस संबंध में सरकार ने कभी भी एनजीटी के आदेशों का पालन नहीं किया। सरकार के अफसर सदैव एनजीटी को भी गुमराह करने की कोशिश में लगे रहे। ऐसे में एनजीटी ने madhyapradesh के मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस को सुनवाई के दौरान तलब किया, लेकिन हद तो तब हो गई जब मुख्य सचिव जैसा अधिकारी एनजीटी को कोई समाधान कारक और संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया। ऐसे में एनजीटी को राज्य शासन पर पांच लाख रुपए की पेनल्टी लगाना पड़ी। ट्रिब्यूनल ने मुख्य सचिव से पूछा कि डेढ़ साल पहले ट्रिब्यूनल ने अतिक्रमण और अवैध निर्माणों पर कार्रवाई के आदेश दिए थे, इस आदेश का पालन हो सके इसके लिए आपने अभी तक क्या-क्या किया? इकबाल सिंह के पास इसका माकूल जवाब नहीं था, तो एनजीटी को अपना रुख थोड़ा सख्त करना पड़ा। ऐसे राज्य का भगवान ही मालिक है जिसका मुख्य सचिव फाइलें देखे पड़े बिना ही अदालत में शासन का पक्ष रखने चला आए। ये ट्रिब्यूनल की टिप्पणी है। ये टिप्पणी madhyapradesh के सिस्टम पर एक करारा तमाचा है।
ट्रिब्यूनल की टिप्पणी सरकार के लिए वाकई किसी थप्पड़ से कम नहीं रही। इसके बाद जस्टिस सुधीर अग्रवाल और जस्टिस अफरोज अहमद की जूरी ने कहा, हमें उम्मीद थी कि मुख्य सचिव को बुलाएँगे तो इस केस को शासन गंभीरता से लेगा। ऐसे में अगली तारीख मांगने पर एनजीटी ने कहा, लगता है madhyapradesh शासन का पूरा सिस्टम ही अक्षम है। यही हाल आपके सरकारी वकीलों का है, जो सुनवाई के दौरान ठीक से पैरवी करने के बजाय सिर्फ तारीख बढ़ाने के लिए वक्त मांगते हैं। मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस के इस रवैये के बाद एनजीटी नाराज नजर आया। इस मसले पर दैनिक bhaskar अखबार ने लिखा है कि एनजीटी ने सरकार और मुख्य सचिव इकबाल सिंह से कहा, जब किसी हत्यारे को बिना दंड के खुला छोड़ दिया जाता है तो बार-बार ऐसी वारदात करता है। आपका रवैया ठीक वैसा ही है, कोई सख्त कार्रवाई नहीं हुई, इस कारण आप सुनवाई में सीरियस पार्टिसिपेशन नहीं कर रहे हैं, न ही आप अपडेट हैं। आपकी लापरवाही से अतिक्रमण करने वाले बेखौफ होकर केरवा व कलियासोत की हर रोज हत्या कर रहे हैं। आप समझ सकते हैं, पर्यावरण के मसले पर मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan भले ही रोज एक पौधा रोपते हों, लेकिन उनके मुख्य सचिव और पूरी सरकार के लिए एक नदी और पर्यावरण की हत्या कोई मायने नहीं रखती। मामला तूल पकड़ता है तो नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने चुनाव के बहाने से मुख्य सचिव इकबाल सिंह को हटाने के लिए मुख्य चुनाव आयुक्त को पत्र लिखा है। तमाम नेता और अफसर इकबाल सिंह की कार्यप्रणाली से सहमत नहीं है। ये भाजपा की शिवराज सरकार का मामला है कि वे इकबाल सिंह को मुख्य सचिव बनाए रखते हैं या हटाते हैं, लेकिन फिलहाल तो मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस ने सरकार की किरकिरी करवा ही दी है। फिलहाल बस इतना ही। आप देखते रहिए dakhal news। नमस्कार।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।